जितने भी किसानवीर अपने चैनल के साथ जुड़े हैं सभी को मेरी तरफ से ससीका और राम राम दोस्तों आज मैं आपको दिखाऊगा जो हमारे किन्नू जो पौदे से नीचे गिर जाता है उसका क्या करते हैं उसको एक मुशीन के द्वारा क्योंकि वो जिमिदार के किसी कामकानी होता वपारी भी उसे कम लेता है तो उसके लिए जो नीचे किन्नू होता है उसको हमारे कुछ लोकल दोस्ता है जो खरीदते हैं और इसको मंडी में बेखते है आपने कभी सस्ता जूस पिया होगा दस या बीज रुपे में किन्नू का जूस वो जूस इसी किन्नू का होता है अब आपको दिखाते हैं मिशीन पहले यह देखिए जो पहले खेट से आया किन्नू वो देखिए ऐसे जो खेट से किन्नू आता है इसको जो नीचे पौदों से पढ़ जाता है नीचे तो उसको इकठा करके लाते हैं उसके बाद इसको इस मिशीन में डालते हैं जैसे अपना भाई यह डालेगा करेट यह सारा खराब भी नहीं होता कुछ पका हुआता है जो नीचे सर्द इसके बाद इसमें से जो खराब किन्नू होता है जैसे यह देखिए यह खराब किन्नू इसमें से निकाल दिया जाता है उसके बाद यह किन्नू जाएगा मिशीन में और इसकी चार वराइटी निकल जाएगी पांच वराइटी बतारे जो बड़े साइज का होगा वोगा य तो यह चोटा साइज होगा, और जो बिल्कुल चोटा साइज होगा ये है. तो अगर आप कई से भी जूस पीते हो, तो हमेशा किन इन उपने सामने ही उसको बोलाओ कि ये किन उम मेरे सामने ही चील के मुझे इसका जूस पिलाया जाये जिए. छील के रखते हैं किनु वो ये भी हो सकता है क्योंकि ये इसका रेट जो ये मार्किट में जाएगा तो लगवग 15-20 रपे होगा ये अगर वो ही जूस वाला इसको लेगा अच्छे किनु को तो वो किनु उसको 50 रपे मिलता है तो आप कभी भी जूस पीते हो तो सस्ता जूस ना पिया करो पियो अच्छा जूस पियो जो जूस वाला भाई होता है उसमें बढ़िया बढ़िया जो दिखाने के लिए किन्नू रखे होते हैं उसको बोलो जी मुझे ये ताजा किलू छील के इसका जूस पिलाओ और जो आप पहला छीला होता है उसमें से ये भी हो सकता है सभी दोस्त जो जूस वाले ऐसे नहीं करते लेकिन कुछ पैसा कमाने के चक्कर में आपको ऐसा भी पिलाते हैं कभी भी जूस पियो अच्छा पियो ज्यादा पैसे लगा दो सस्ता जूस पियो गए तो वो आपको बिल्कुल 10 रुपे वाला जूस का जा 5 रुपे वाला ये होगा और यो ये है ये 15 रुपे में मिल सकता है आपको ये आपको 18-20 में मिल सकता है ये आपको 30 में भी मिल सकता है लेकिन जो A1 किनू होता है उसका जूस आपको लगबग 50 रपे का गिलास मिलेगा तो अब आपकी मर्जी है आपको कैसा जूस पीना है ऐसी और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले